हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। एसबीआई की तरह ही Punjab national bank ने भी अपनी whatsapp banking service को स्टार्ट कर दिया गया है। pnb की whatsapp banking का यूज़ करके आप काफ़ी सारी सर्विसेज का लाभ घर बैठे ही ले सकते हैं और इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है। ये सर्विस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए दी जाती है। तो अगर आप भी Punjab national bank के कस्टमर हैं और आप pnb की whatsapp banking का यूज़ करके इन सर्विसेज का लाभ लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको Punjab national bank की whatsapp banking को यूज़ करने का कंप्लीट लेटेस्ट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन को ऑल पे दबा के सेट कर लीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो इस चैनल पे अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन ईजिली आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं।
Pnb whatsapp banking का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको एक मोबाइल नंबर को अपने फ़ोन में सेव करना होगा और उसके बाद आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करेंगे। यहाँ पे जो मोबाइल नंबर आप सेव करेंगे वो नंबर मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपको एक नंबर शो कर रहा है। इस नंबर को आपको अपने फ़ोन में सेव कर लेना है। तो आप जिस भी नाम से सेव करना चाहें सेव करके रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे PNB W banking यानी pnb whatsapp banking के नाम से इस नंबर को सेव किया है, तो आपको भी इस नंबर को सेव करना है। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से मैसेज बॉक्स ओपन होके आ जाता है। यहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है हाई और उसके बाद सेंड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपका नेम ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया जाता है। जो भी आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक में रजिस्टर होगा वहाँ से आपका नेम ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया जाता है। यहाँ पे आपको नीचे एक मैसेज दिखाई देगा, please enter the one time password you just received on your mobile number. आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया होगा, आपको ओटीपी फिल करना है और दोबारा से सेंड कर देना है। उसके बाद आपको मैसेज शो करेगा OTP verify successfully, would you like to receive important updates from Punjab National Bank over WhatsApp in future. क्या आप भविष्य में Punjab national bank के जरिए इंपॉर्टेंट अपडेट पाना चाहते हैं? अगर हाँ तो यहाँ पे आपको येस के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अदरवाइज यहाँ पे आप नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे जिसमें कि pnb कस्टमर के लिए भी ये ऑप्शन दिए गए हैं और नॉन pnb कस्टमर के लिए भी ये ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आपका अकाउंट Punjab national bank में नहीं है तो यहाँ पे आपको ओपन अकाउंट ऑनलाइन का एक ऑप्शन दिखाई देता है जिस पे क्लिक करके आपको एक लिंक सेंड किया जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं Punjab national bank में। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक्सप्लोर pnb वन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। pnb वन की फैसिलिटी को यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका अकाउंट Punjab national bank में है यानी आप Punjab national bank के कस्टमर हैं तो यहाँ पे आपको नीचे ऑल सर्विसेज का एक ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं देखिए आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन ओपन होके आ जाते हैं, काफ़ी सारे सर्विसेज आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि फर्स्ट नंबर पे अकाउंट रिलेटेड सर्विसेज, इस पे क्लिक करके आपको बैलेंस इंक्वायरी, स्टेटमेंट इस तरीके की सर्विस देखने को मिल जाएंगी।
सेकंड नंबर पे आपको ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप Punjab national bank में ऑनलाइन अकाउंट खोलना चाहते हैं तो यहाँ पे इस ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको बैंक प्रोडक्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको बैंक के प्रोडक्ट जैसे कि डिपॉजिट स्कीम, गवर्नमेंट स्कीम, इनके बारे में जानकारी दी जाती है। एनआरआई सर्विसेज आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाती है। इसके अलावा डिजिटल प्रोडक्ट्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जिसमें आपको अलग अलग डिजिटल प्रोडक्ट्स जो कि बैंक की तरफ से प्रोवाइड करवाए जाते हैं उनके बारे में आपको जानकारी दी जाती है। साथ ही यहाँ पे आपको करंट ऑफर का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपके बैंक के डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड में अगर किसी तरीके का ऑफर चल रहा है तो उस संबंध में अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो इस ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपने नियरेस्ट एटीएम या फिर ब्रांच को सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ पे लोकेट अस के इस ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप इंपॉर्टेंट अपडेट पाना चाहते हैं Punjab national bank से जुड़े हुए, अपने बैंक से जुड़े हुए, तो उसके लिए आपको यहाँ पे ऑप्ट इन और ऑप्ट आउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मैं यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे अकाउंट रिलेटेड सर्विसेज को यूज़ करना चाहता हूँ, तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सेंड कर देंगे। जैसे ही आप सेंड करेंगे यहाँ पे आपको थोड़ा वेट कर लेना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप एंटर करेंगे और दोबारा से सेंड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। आपको अकाउंट क्वारीज का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आप अपने अकाउंट की बैलेंस इंक्वायरी करना चाहते हैं तो फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन का यूज़ करेंगे। अपने अकाउंट के लास्ट फाइव ट्रांजेक्शन आप देखना चाहते हैं तो सेकंड नंबर वाले ऑप्शन का यूज़ करेंगे। आप यहाँ पे अपने चेकबुक के लिए रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं। साथ ही आपको स्टॉप चेक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप अपने अकाउंट की बैलेंस इंक्वायरी करना चाहते हैं, बैलेंस पता करना चाहते हैं, तो फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन को आप सिलेक्ट करेंगे और सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब मान लीजिए आपके Punjab national bank में एक से ज़्यादा अकाउंट है, एक ही मोबाइल नंबर को आपने एक से ज़्यादा Punjab national bank के अकाउंट में रजिस्टर कर रखा है, तो आपको यहाँ पे अपना अकाउंट सिलेक्ट कर लेना है। उसके लिए यहाँ पे आप अकाउंट नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जितने भी Punjab national bank के अकाउंट में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा वो सभी अकाउंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से आपको जिस भी अकाउंट का आप बैलेंस पता करना चाहते हैं उस अकाउंट को सिलेक्ट कर लेंगे और सेंड करेंगे। उसके बाद आपके अकाउंट का जो भी बैलेंस होगा वो यहाँ पे आपको इस तरीके से शो कर जाएगा। आप यहाँ पे बैलेंस इंक्वायरी के अलावा लास्ट फाइव ट्रांजेक्शन की फैसिलिटी भी यूज़ कर सकते हैं और अकाउंट रिलेटेड सर्विसेज में आपको और भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, उनका भी आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से आप बड़ी आसानी से Punjab national bank की इट्स whatsapp banking services का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी सर्विसेज दी जाती हैं और रजिस्ट्रेशन के लिए आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे सब सर्विसेज को आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों के मन में यहाँ पे डाउट होगा कि ये नंबर फेक तो नहीं है, तो देखिए यहाँ पे आपको ग्रीन टिक लगा हुआ देखने को मिल जाता है, यानी कि ये नंबर पूरी तरीके से वेरीफाई है। Punjab national bank की तरफ से ऑफिशियली whatsapp banking को स्टार्ट किया गया है। जैसा कि एस यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और अन्य भी काफ़ी सारे बैंकों में इस फैसिलिटी को दिया जाता है। तो Punjab national bank ने भी अपने ग्राहकों के लिए pnb whatsapp banking को स्टार्ट किया गया है, जिसका लाभ आप ले सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही अगर आपका कोई भी सवाल है या फिर कोई सजेशन है तो comment बॉक्स में जाके जरूर लिखिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में एक नए टॉपिक और एक नई जानकारी के साथ।